आपने देखा होगा कि कुछ लोगों को फेस्बुक से प्रती दिन 10-15 लीड मिल जाते हैं जबकि बहुत से लोगों को दिन में एक भी लीड नहीं मिल पाता आखिर क्या करन है इतने बड़े गैप का आज के इस वीडियो में हम यहीं सीखेंगे कि कि किस तरह प्रती दिन फेस पर तीन तरह की लोग मौझूद हैं सबसे पहला केटेगरी है फ्रेशर जो ब्यक्ति नेटवर्क मार्क्टिंग या डिज्टियल मार्कटिंग के बारे में कुछ नहीं जानता है यानि जो बिल्कुल फ्रेशर है और सेकेंड केटेगरी है लीटिल नॉलेच और मेभी लीट इनके पास नेटवर्क मार्कटिंग या डिज्टियल मार्कटिंग के बारे में थोड़ा बहुत जनकारी होता है कुछ लोगों के पास जनकारी के साथ थोड़ा बहुत अनुभाव भी हो सकता है जैसे जो ब्यक्ति प्लान देख चुका है या किसी से नेटवर्क मार्कटिं काफी समय से कर रहा है, जिनके पास network marketing को लेकर काफी अनुभव है, वो इस category के अंतरकत आते हैं, तो हमारा lead किस category का person होगा, category first और category second, category third क्यों नहीं, क्योंकि कोई person already किसी company के साथ जुड़ा है, तो वह आपके साथ नहीं जुड़ना चाहेगा, और उस ब्यक्ति को जो already experienced है, और effort लगाना पड़ सकता है, और अगर आप उससे अधिक कम्याब नहीं है, तो वह आपको जुड़न नहीं करेगा, first और second category के person को attract करके, उन्हें आप असानी से अपने business presentation मिला सकते हैं, और उन्हें जुड़निंग करवा सकते हैं, facebook से प्रति दिन 10 से 15 lead प्राप्त करने के मैं आप से कुछ tips बता रहा हूं, जिससे follow करके आप असानी से lead generate कर सकते हैं, सबसे पहला, daily आपको 5 से 10 लोगों को friend request भेजना है, friend request कैसे भेजना है, सरव प्रतम जिनको friend request भेजना है, उनके profile को भेजिट करें, और जो profile आपको अच्छा लगे, उनको friend request send कर दें, प्रति द message भेजें, जैसे कि thanks for accepting my friend request, या thank you very much for accepting my friend request, और उनके बाद उनको थोड़ा सा appreciate कर दिजिए, conversation को कैसे शुरू करना है, और conversation को आगे कैसे बढ़ाना है, इस पर एक पूरा वीडियो लेकर मैं जल्द ही आने वाला हूं, दूसरा है, join 5 to 10 Facebook group daily, बीना पैसा खर्च किये, ज्या बेहतरीन opportunity का wait कर रहे हैं, बस आपको उन्हें अपनी तरफ अकरसित करना है, next है how to join Facebook group, Facebook group को join कैसे करना है, सबसे फ़हले Facebook को open कर लीजिए, बाद जो right side में three dash दिखे रहा है, इस पर क्लिक कर देजिए, इस पर क्लिक करने के बाद जो groups का option दिखे रहा है, इस पर क्लिक करना है, जैसे इस पर क्लिक करेंगे, आपको सोवना शुरू हाजाएगा, popular near you, friends group, science and tech, faith and spirituality, civics and community, vehicles and commutes, foods and drinks, hobbies and interest, parenting, relationship and identity, entertainment, travel, arts, humor यानि जो मजाकिया पोस्ट होते हैं, sports and fitness, animals, styles, business, why and sell, education, इसमें आपको क्या करना है, जो group आपको relevant लगे, network marketing वाले group को छोड़कर बागी सभी group को जोईन कीजिए, network marketing वाले group को किम नहीं जोईन करना है, मैंने बताया था कि उसमें, उसमें सभी लोग experience person है और सभी लोग lead के लिए ही आई हैं, और जहाँ पे सभी लोग lead के लिए हैं, वहाँ पे lead मिलना मुस्किल है, जोक्स हो गया है, इसको आप जोईन कर लीजिए, request हमने send कर दिया, दो लाग सोला आजार मेंबर है, नेक्स्ट है, अधिक से अधिक lead लाने का secret tips, नमबर वन, join daily 5-10 facebook group, प्रती दिन 5-10 facebook group को जोईन कीजिए, second, post daily 4-5 post in a group, प्रती दिन एक group में 4 post डाले, और 4 post एक ही बार में नहीं डालना है, time to time डालना है, जैसे आपने 4 poster बना लिया, एक आपने 8 बजे morning में डाल दिया, दूसरा आपने डाल दिया 12 बजे, तिसरा 4 बजे, और 14 रात के 8 बजे डाल दिया, तिसरा, post should be relevant to his group, ग्रूप के अनुसार ही पोस्ट डाले, अगर कोई traveling से संबंधित Facebook group है, तो उसमें आप लिख सकते हैं, कि traveling करते हुए भी पैसा कमाया जा सकता है, जाने कैसे, और call to action दे दिजे, अपना नमबर दे दिजे, लिख दिजे, DM में या call में, या, और ने डेली 500 से 1000, from his smartphone during traveling, no more, call या WhatsApp में, अपना नमबर दे दिजे, चोथा है, चार अनुपात एक के ratio को follow करें, चार अनुपात एक का मतलब, चार value adding post डालना है, और एक business का promotion करना है, अगर आप ज़्यादा बिजनेस का promotion करेंगे, तो लोग आपके साथ connect नहीं हो पाएंगे, पाचवा, follow 80-20 rule, 80-20 rule सबसे अच्छा लगता है, क्योंकि इसमें, आप 80% valuable content डालते हैं, और नीचे 20% अपना बिजनेस का promotion कर देते हैं, उधारन से समझते हैं, यसे आपने लिख दिया 5 content idea, और आपने लिख दिया books, google, youtube, blogs, articles, quora, और अपने नीचे लिख दिया, और ने डेली 500-1000, from his smartphone, no more, call और whatsapp में, और आपने अपना number दे दिया, comment in group post, जिस group में जुड़े हैं, उसमें जो अच्छा post है, उस पर comment कीजिए, इससे लोग आपको जानते हैं, और लोगों से relation बनता है, और इससे आपके post पर भी like और comment बढ़ते हैं, continue it for 30 days, यह 5 tips को लागातार 30 दिन तक follow करना है, dedication के साथ, आपने अपना profile को optimize कर लिया होगा, क्योंकि आपका lead सुरपरतम आपके profile को देखता है, अगर आपका profile उसे अच्छा लगता है, तभी वो आपको message करता है, इसलिए अपना profile को professional रखे, digital network marketing part 2 में हमने बताया है, कि अपने profile को professional कैसे बनाए, मिलते हैं अगले वीडियो में, कि lead को sale में कैसे convert करे, यानि लोगों से conversation की शुरुआत कैसे करे, conversation को आगे कैसे बढ़ाए, लोगों को अपने business presentation में कैसे invite करे, वीडियो कैसा लगा हमें comment box में जरूर बताएं, वीडियो को like कर दिजिएगा, और आपने अभी तक हमारे channel को subscribe नहीं किया, तो subscribe करके bell का icon जरूर प्रेस कर लेजिएगा, वीडियो को फुरा देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद, आपका दिन सूब,